वन, एक। क्षेत्र में होने वाली वर्षा और तापमान के आधार पर वन घने, सघन, वृक्षाच्छादित होते हैं।
छादित।
वन कई प्रकार के होते हैं। उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन। ये वन भूमध्य रेखा और उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों के निकट पाए जाते हैं। चूँकि इन वनों में पूरे वर्ष भारी वर्षा होती है, इसलिए पत्तियां पूरी नहीं झड़ती हैं, इसलिए इन्हें सदाबहार कहा जाता है। रोजवुड, महोगनी, आबनूस जैसे कई दृढ़ काष्ठ के पेड़ यहाँ प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। मोटा वितान और निकटता से सटे पेड़ दिन में भी सूर्य का प्रकाश नीचे नहीं आने देते हैं। उदाहरण के लिए ब्राजील के उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन इतने विशाल हैं कि उन्हें पृथ्वी का फेफड़ा कहा जाता है। वन भारी मात्रा में ऑक्सीजन छोड़ते हैं, जो पृथ्वी पर सभी जीवों के अस्तित्व के लिए पर्याप्त होती है। विश्व के सबसे बड़े सांपों में से एक एनाकोंडा सामान्यतः यहाँ पाया जाता है। उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन। उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन मानसूनी वन होते हैं, जो भारत, उत्तरी ऑस्ट्रेलिया एवं मध्य अमेरिका के कई हिस्सों में पाए जाते हैं। मौसमी परिवर्तन इन वनों को प्रभावित करते हैं। जल संरक्षित रखने के लिए ग्रीष्म ऋतु में यहाँ के वृक्ष पत्तियां झाड़ देते हैं, क्योंकि वर्षा के अभाव के कारण यह क्षेत्र शुष्क हो जाता है। साल, सागवान, नीम तथा शीशम यहाँ पाए जाने वाले दृढ़ काष्ठ वृक्ष हैं। इन दृढ़ काष्ठ वृक्षों का फर्नीचर, परिवहन और निर्माण सामग्री बनाने में उपयोग किया जाता है। यहाँ बाघ, शेर, हाथी, लंगूर और बंदर जैसे पशु पाए जाते हैं। शीतोष्ण सदाबहार वन। ये वन दक्षिण पूर्व संयुक्त राज्य अमेरिका, दक्षिण चीन, दक्षिण पूर्व ब्राजील आदि जैसे मध्य अक्षांशीय तटीय क्षेत्रों में स्थित हैं। यहाँ ओक, पाइन, यूकेलिप्टस इत्यादि दृढ़ और मुलायम दोनों प्रकार के वृक्ष पाए जाते हैं। शीतोष्ण पर्णपाती वन। उच्च अक्षांशों में अर्थात उत्तर पूर्व संयुक्त राज्य अमेरिका, चीन, न्यूजीलैंड, चिली आदि उच्च शीतोष्ण में ये वन पाए जाते हैं।
मौसमी परिवर्तनों से प्रभावित होकर वृक्ष शुष्क ग्रीष्म ऋतु में अपनी पत्तियाँ झाड़ देते हैं। बांज, बीज, ऐस आदि यहाँ आम है। यहाँ हिरण, लोमड़ी और भेड़िए जैसे पशु और फिजेंट, मोनल इत्यादि जैसे पक्षी पाए जाते हैं। वन भाग दो। भूमध्य सागरीय वनस्पति। इस तरह की वनस्पति सामान्यतः महाद्वीपों के पश्चिमी और दक्षिण पश्चिमी भागों में पाई जाती है। चूँकि यह वनस्पति अधिकतर भूमध्य सागर के समीप यूरोप, एशिया और अफ्रीका के क्षेत्रों में पाई जाती है, इसलिए इसका यह नाम पड़ा। हालाँकि यह वनस्पति भूमध्य सागर के बाहरी प्रदेशों तथा संयुक्त राज्य अमेरिका के कैलिफोर्निया, दक्षिण पश्चिमी अफ्रीका, दक्षिण पश्चिमी दक्षिण अमेरिका एवं दक्षिण पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया में भी पाई जाती है। यह पेड़ अपनी मोटी छाल और पत्तियों पर मोम की परत से शुष्क और गर्म ग्रीष्म ऋतु में स्वयं को ढाल लेते हैं। इससे वाष्पोत्सर्जन कम करने में सहायता मिलती है। भूमध्य सागरीय प्रदेश को फलों की कृषि जैसे अंगूर के बाग आदि के कारण विश्व का फलोद्यान भी कहा जाता है। यहाँ सामान्यतः संतरा, अंजीर, जैतून एवं अंगूर जैसे नींबू वंश सिट्रस के फल पैदा किए जाते हैं। वहाँ शायद ही कोई वनस्पति है क्योंकि लोगों ने खेती करने के लिए अधिकांश वनस्पति को हटा दिया है।
अन्य।
यहाँ शायद ही कोई वन्य जीवन है। शंकुधारी वन। उत्तरी गोलार्ध के उच्च अक्षांशों यानी 50 से 70 डिग्री में अत्यधिक ठंड है और यहाँ सदाबहार, लंबे, मुलायम काष्ठ वाले शंकुधारी वन पाए जाते हैं। इन्हें टैगा भी कहा जाता है, जिसका रूसी में अर्थ शुद्ध या अछूता होता है। मुलायम काष्ठ लुगदी बनाने के लिए बहुत उपयोगी होता है, जिसका उपयोग कागज़ और अखबारी कागज़ बनाने के लिए किया जाता है। साथ ही माचिस की डिब्बियाँ या पैकिंग के लिए बक्से बनाने के लिए भी मुलायम काष्ठ का उपयोग किया जाता है। चीड़, पाइन और देवदार महत्वपूर्ण पेड़ हैं। ध्रुवीय भालू, रजत लोमड़ी और मिंक यहाँ पाए जाने वाले सबसे आम पशु हैं।